सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? मेरा नाम है अजय और मेरी इस Ajoydey यूट्यूब चैनल के अंदर आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो के अंदर आप लोगों को बताने वाला हूँ आप लोग कैसे अपनी mobile का जो ऐप है उसका साइज़ कैसे आप छोटा या फिर बड़ा कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल के अंदर फर्स्ट टाइम आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल के अंदर मैं अनबॉक्सिंग और टेक रिलेटेड वीडियोस अपलोड करता रहता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मेरे mobile का ऐप का साइज़ बड़ा है, तो अभी मैं आप लोगों को ऐप का साइज़ छोटा करके आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले आपके mobile के स्क्रीन के ऊपर डुअल उंगली से इस तरीके से टैप करना है। टैप करने के बाद नीचे आपको राइट कॉर्नर पर शो होगा सेटिंग्स का ऑप्शन, तो सिंपल आपको सेटिंग्स पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों सेटिंग्स ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने बहुत सारा ऑप्शन शो हो रहा है, तो यहाँ से आपको कस्टमाइज लेआउट ऑप्शन को फाइंड कर लेना है। दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो यहाँ पर कस्टमाइज लेआउट ऑप्शन नहीं है, तो उसके लिए आपको सिंपल है नीचे आपको शो हो रहा है मोर का ऑप्शन, तो आप सिंपल इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने फिर से बहुत सारा ऑप्शन शो होगा, तो इस ऑप्शन में से आपको शो हो जाएगा कस्टमाइज लेआउट ऑप्शन। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो यहाँ पर शो हो रहा है कस्टमाइज लेआउट ऑप्शन, तो सिंपल इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। कस्टमाइज लेआउट ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस शो होगा। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप अपना ऐप को छोटा करना चाहते हो, ऐप का साइज को छोटा करना चाहते हो, तो आपको एक्सेस सिलेक्ट कर लेना है। आप यहाँ पर आ, क्लिक करके देख सकते हो ऑप्शन को, तो आपको जो भी आ, अच्छा लगे तो आप उसको अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अगर आप ऐप का साइज़ बड़ा करना चाहते हो तो आप एक्सेल सिलेक्ट कर सकते हो या फिर आप एल भी सिलेक्ट कर सकते हो। इन ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद आपको सिंपल अप्लाई कर देना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ऐप का साइज यहाँ पर छोटा हो गया है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपना mobile के ऐप को छोटा या फिर बड़ा कर सकते हो। दोस्तों अगर आप लोग के इस वीडियो से थोड़ा भी हेल्प होता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों मिलते हैं और एक नया अनबॉक्सिंग और टेक वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।